Hello friends, first of all good evening to all of you. Hi, this is shamsher Rajput. So today I am going to discuss the most important topic, that is MS Word, the most important 20 MCQs uh, related to your JKSSB Panchayat Account Assistant syllabus. तो आज के इस वीडियो में हम करेंगे MS Word के बारे में, MS Word के ट्वेंटी MCQs के बारे में कर, करेंगे, जो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे, जो कि नेक्स्ट मंथ में एग्ज़ाम होने वाला है। टेंटेटिव डेट जो है वो आ गई है। नेक्स्ट मंथ अक्टूबर में जो है JKSSB Panchayat Account Assistant का एग्ज़ाम होने वाला है। इसके साथ साथ क्लास फोर्थ का भी एग्ज़ाम होगा नेक्स्ट मंथ में, यानी कि अक्टूबर में। तो आज के इस वीडियो में हम करेंगे MS Word के बारे में। बहुत सारे जो वीडियोस हैं मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल पे अपलोड किए हैं related to JKSSB Panchayat Account Assistant, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो। मैक्सिमम बार जो मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं वो हमने किए हैं MCQs की, MCQs वीडियो अपलोड किए हैं। MCQs जो वीडियोस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करते हैं। शॉर्ट टर्म में आप एक अच्छा सिलेबस सिलेबस कंप्लीट करके आप अच्छे मार्क्स जो हैं गेन कर सकते हैं, चाहे किसी भी एग्ज़ाम में आप बैठने जा रही हो या किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रही हो। तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे MS Word 20 MCQs, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करने वाले हैं आपका अपकमिंग एग्ज़ाम्स के लिए। तो जुड़े रहिए इस वीडियो में हमारे मेरे साथ। इसके साथ और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन that is मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। कंप्यूटर सेक्शन के मैं क्वेश्चंस जो हैं ऑलरेडी वीडियोस मैंने डाले हुए हैं, तो और भी मैं वीडियो लगातार कंटिन्यूसली डाल रहा हूँ। तो जितने भी आप पहले भी मैंने जो वीडियो चलाए आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो। मेरी वीडियो को आपने लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो आज के इस वीडियो में हम करेंगे, दोबारा मैं रिपीट करने जा रहा हूँ, आज के इस वीडियो में हम करेंगे twenty M C Qs, twenty M C Qs M S Word के बारे में। MS Word जो एक पर्टिकुलर टॉपिक है, अगर हम बात करें हमारे JKSSB Panchayat Account Assistant के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन जो है, क्वेश्चन नंबर वन है MS Office is application software. क्या आपने बताना कि MS Office जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ट्रू है या फॉल्स है। तो जहाँ पे आप वीडियो को पास कर सकते हैं, पास करके अपने से बता सकते हैं कि इसका राइट ऑप्शन क्या है। तो पास कर लीजिए, पास कर लीजिएगा वीडियो को, फिर आपने बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। और लास्ट में आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि आज हम कर रहे हैं ट्वेंटी MCQs, तो ट्वेंटी MCQs में आपने मुझे बताना कि कितने क्वेश्चन जो हैं आपने अटैम्प्ट किए हैं। वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और पूरा देखने के बाद आपने मुझे बताना है कि कितने क्वेश्चन आपने आज अटैम्प्ट किए हैं। तो ये क्योंकि एक वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को भी आपने सब्सक्राइब करना है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन हमारा M S Office. MS Office जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये ट्रू है या फॉल्स है? तो बताइए आप इसमें ये ट्रू है या फॉल्स है। लास्ट में काउंटिंग में आपने मुझे बताना है कि ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चन किए हैं। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
फ्रेंड्स, एम एस जो ऑफिस है ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये एक ट्रू है। ठीक है, फर्स्ट का आंसर आ गया आपका ट्रू, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, thesaurus tool in MS Word is used for. ये जो टूल है एम एस वर्ड में किसके लिए यूज़ किया जाता है? स्पेलिंग सजेशंस के लिए या सिनोनिमस और एंड एंटोनिमस वर्ड्स के लिए। तो दो आपके पास अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं, आप अपने से बता सकते हो अगर आपने इसकी थ्योरी की हुई है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है, देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका फ्रेंड्स राइट ऑप्शन है part B. Part B means synonymous and antonymous words. Question number third, the minimum number of rows and column in MS Word document is. जो minimum number of rows and columns होते हैं एम एस वर्ड में वो कितने होते हैं? One and one, two and one, one and two and two and two. Video को पास कीजिएगा, वीडियो को पास करने के बताइए कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसका आंसर देखते हैं, इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है पार्ट ए। ठीक है फ्रेंड्स, पार्ट ए मीन्स एक मिनिमम जो नंबर ऑफ रोज होते हैं या कॉलम्स होते हैं एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट्स में होते हैं वन एंड वन। आज का question number four, question number four है how many columns can you insert in a Word document in maximum. तो कितने कॉलम जो हैं आप इंसर्ट करते हैं इन अ वर्ड डॉक्यूमेंट्स में मैक्सिमम? फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी या फिफ्टी फाइव। तो वीडियो को पास कीजिए, दोबारा मैं वही बोल रहा हूँ, वीडियो को पास कीजिए। पास करने के बाद देखिए कि आपका ऑप्शंस क्या है, ठीक है या गलत है, कमेंट सेक्शन में लास्ट में आपने मुझे बताना भी है। तो फोर अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं आपके पास। तो इसका जो राइट ऑप्शन है, देखते हैं राइट ऑप्शन क्या है इसका। फ्रेंड्स राइट ऑप्शन है इसका part B. Part B means answer इसका आएगा फोर्टी फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव का है, what is the smallest and largest font size available in font size tool on formatting tool bar. ठीक है, तो स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट फॉन्ट साइज अवेलेबल जो है font size tool on formatting tool tool bar में वो कितना है, आपने बताना smallest and largest. Eight and seventy two, eight and sixty two, sixty eight, six and seventy two and six and sixty eight. देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है friends part A, option A means इसका जो मिनिमम है वो एट है और मैक्सिमम इसका कितना है seventy two. Next question friends, question number six, a character that is raised and smaller above the base line is known as. Character जो भी है जो that is raised and smaller होता है above the base line is known as, को क्या बोलते हैं कि क्या क्या कहलाता है वो? रेज्ड, आउटलाइंड, कैपस्क्रिप्ट या सुपरस्क्रिप्ट। फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन हैं आपके पास, आप अपने से बता सकते हो उसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो चलिए इसका राइट ऑप्शन देखते हैं। राइट ऑप्शन है पार्ट डी, उसको हम बोलते हैं सुपरस्क्रिप्ट। ठीक है फ्रेंड्स, उसको हम क्या बोलते हैं? Character that is raised and smaller above the base line is known as superscript.
आज का question number seven, question number seven है selecting text means. Selecting, selecting text का मीनिंग क्या होता है? सेलेक्टिंग क्या सेलेक्ट कर रहे हैं हम? A word, and entire sentence, whole documents, any of the above. तो सेलेक्टिंग मीन्स में क्या आ गया? इसका राइट ऑप्शन देखते हैं फ्रेंड्स। राइट ऑप्शन क्या होगा इसका? इसका जो राइट ऑप्शन है वो पार्ट डी है। Part D means any of the above. Selecting text में आप वर्ड को भी कर सकते हो, सेलेक्टिंग टेक्स्ट में आप किसी इंटायर सेंटेंस को भी कर सकते हो, आप होल डॉक्यूमेंट्स को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो it means in any of the above. तो एनी ऑफ द अबव में इसका राइट ऑप्शन है पार्ट डी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए जी question number eight, M S Word automatically moves a next text to the next line when it reaches the high right edge of the screen and it is called. ठीक है, M S Word automatically move करता है text to the next line जब ये राइट एज मतलब राइट साइड में ये लास्ट में जाके पहुंचता है of the screen and is called, उसको क्या वो कहलाता है? Carriage return, enter, word wrap, none of the above. तो ये फोर अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं आपके पास, आप बता सकते हो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसका देखते हैं राइट ऑप्शन क्या होगा। राइट ऑप्शन है पार्ट सी, मतलब M S Word automatically moves the text to the next line when it reaches the right edge of the screen and is called, उसको बोलते हैं हम वर्ड रैप। चलिए जी question number nine, using find command in Word we can search. तो using find command in words we can क्या सर्च कर सकते हैं? कैरेक्टर्स, फॉर्मेट्स, सिंबल्स या ऑल ऑफ द अबव। जो फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास, फोर अल्टरनेटिव ऑप्शंस आपके पास ऑलरेडी हैं, आप इनमें से बता सकते हो इसको क्या बोलते हैं। Using find command in words तो वी कैन सर्च, क्या सर्च कर सकते हैं हम? इसका ऑप्शन है part D. Part D means all of the above. इसमें सारी की सारी चीज़ें आ गई, characters, formats, symbols. Question number ten है, in M S Word for what does ruler help. तो एम एस वर्ड में जो रूलर, रूलर है वो क्या हेल्प करता है? To set tabs, to set indents, to set page margins, all of the above. तो ये फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास, देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। वीडियो को पास करके आप बता सकते हैं, वीडियो को पास करके आप अपने से आंसर बता सकते हैं अगर इसकी आपने थ्योरी पढ़ी हुई है। अगर नहीं भी पढ़ी हुई तो जो ये क्वेश्चन जो है आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम्स के लिए। देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन है part D. Part D means all of the above. चलिए जी question number eleven, eleven question number है, by default on which page the header और the footer is print is printed? On first page, on alternate page, on every page या नन ऑफ द अबव। तो बाय डिफ़ॉल्ट में कौन सा पेज जो हेडर और फुटर इज प्रिंटेड होता है? ठीक है, फर्स्ट पेज, अल्टरनेट पेज या एवरी पेज या none of the none of the above. देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है part C. Part C means on every page.
चलिए जी next question, question number twelve, which menu in M S Word can be use to change character size and type face. तो कौन सा जो मेनू है एम एस वर्ड में वो इस्तेमाल किया जाता है करेक्टर को चेंज करने के लिए, उसका साइज़ चेंज करने या टाइप फेस को? View, tools, format and data. Four alternate four alternative option है आपके पास, आप बता सकते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका देखते हैं राइट ऑप्शन फ्रेंड्स क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है part C. Part C means format से आप क्या कर सकते हैं, एम एस वर्ड में इसको यूज़ कर कर सकते हैं ताकि करेक्टर के साइज़ को क्या किया जा सके, चेंज किया जा सके। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, which key should be press to start a new paragraph in M S Word. कौन सी की यूज़ की जाती है जाती है जब भी हम प्रेस करते हैं उसको न्यू पैराग्राफ को स्टार्ट करने के लिए इन एम एस वर्ड में? Down cursor key, enter key cursor key, shift plus enter या कंट्रोल प्लस एंटर। जो ऑप्शन है आपके पास फोर अल्टरनेटिव, आप इसको बता सकते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो देखते हैं फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो राइट ऑप्शन है इसका part B. Part B means enter key, ठीक है। तो कौन सी की यूज़ करनी चाहिए हमें? तो कोई भी न्यू पैराग्राफ स्टार्ट करने से एम एस वर्ड में न्यू पैराग्राफ तो एंटर करोगे तो दूसरा एट ओनली दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, which of these tool bar allows changing of fonts and their size. इसमें से कौन सा टूल बार है जो अलो करता है फॉन्ट्स को चेंज करने के लिए और उसके साइज को? स्टैंडर्ड, फॉर्मेटिंग, प्रिंट प्रीव्यू या none of the above, none of these. तो इसमें जहाँ आपने बताना कि स्टैंडर्ड है, फॉर्मेटिंग है, प्रिंट प्रीव्यू है, या इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ the these, ठीक है। तो देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है friends part B. Part B means formatting. Question number fifteen, fifteen question number है, which bar is usually located below the title bar that provides categorized option. तो कौन सा जो बार है वो यूजली लोकेटेड होता है बिलो द टाइटल बार जो प्रोवाइड करता है categorized options? Menu bar, status bar, tool bar या स्क्रॉल बार। तो फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास, इन ऑप्शंस को आप बता सकते हो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा इनको ऑप्शन को देख के। तो देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है part A. Part A means menu bar. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, which option in file pull down menu use to close a file in M S Word. तो कौन सा ऑप्शन है इन फाइल पुल डाउन में मेनू जो यूज़ किया जाता है to close a file in M S Word? New, quit, close, exit. तो चार अल्टरनेटिव हैं आप ऑप्शन हैं आपके पास, आप इसको ऑप्शंस को देख के आंसर बता सकते हो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन है friends option C. Option C means close.
क्वेश्चन नंबर 17 है, what is the function of control plus B in M S Word. M S Word में कंट्रोल प्लस बी का क्या फंक्शन है? It converts selecting text into the next larger size of the same font. In it, it adds a line break to the documents. It makes selected text bold. It applies italic format T, uh, selecting text. ठीक है फ्रेंड्स, तो एक्चुअल में जब भी हम, अ, कंट्रोल प्लस बी करते हैं किसी भी पैराग्राफ में, तो कंट्रोल प्लस बी हम जब यूज़ करते हैं तो ये क्या होता है, ये सेलेक्टिंग टेक्स्ट को क्या करता है, बोल्ड करता है। ठीक है, it makes the selecting text bold. तो इसका राइट ऑप्शन है पार्ट सी, पार्ट सी इसका राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 18 है, क्वेश्चन नंबर 18 है graphics for word processor. Graphics for word processor, peripheral, clip art, highlight, execute. तो 4 अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं आपके पास। इन 4 अल्टरनेटिव ऑप्शंस को आप देख के बता सकते हो कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन देखते हैं, इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है option B. Option B means clip art. Next question, question number 19। Question number 19 है, what is the function of control plus R in M S Word. Control plus R का एम एस वर्ड में क्या फंक्शन है? Open the print dialog box, update the current web page, close the current window, none of these. तो 4 अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास, आप अपने से ऑप्शन बता सकते हो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है, वीडियो को पास करके आप बता सकते हो। इसका राइट ऑप्शन है friends option D. Option D means none of these. Question number 20, what is the extension of file created in M S Word 97 two hundred two thousand three. तो extension of files created in M S Word 97 to, two, two hundred three क्या उसको क्या बोलते हैं, डॉट बोलते हैं, डॉक्स, डॉम या टेक्स्ट। ये 4 अल्टरनेटिव ऑप्शन हैं आपके पास, आप इसमें से बता सकते हो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। देखते हैं फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। राइट ऑप्शन होगा इसका part B, part B means doc. ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। ये हमारा, अ, वीडियो जो है ये एम एस वर्ड के रिलेटेड था। एम एस वर्ड के रिलेटेड जो हमने आज MCQs किए, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। तो JKSSB Panchayat Account Assistant के रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी पहले भी अपलोड किए हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो, तो इस वीडियो को भी देख सकते हो, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे क्योंकि ज़्यादातर मैंने जो वीडियोस डाली हैं अकाउंट असिस्टेंट की वो MCQs वीडियो हैं जो कि शॉर्ट टर्म में आपका ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस वो कवर करेगी। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपके साथ, तब तक के लिए गुड बाय।